हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class twelfth physics NCERT chapter twelve का परमाणु जो चैप्टर है उसमें पहला टॉपिक आज कवर करेंगे, टॉमसन का परमाणु मॉडल। छोटा सा वीडियो रहेगा टॉमसन का परमाणु मॉडल, इसे आप लोग तैयार कर लेना। हालांकि इलेवेंथ क्लास में केमिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेकिन आज जो भी इसमें डाउट है उसको क्लियर कर लेना। बहुत ही आसानी से टॉमसन ने बता दिया था, छोटा सा उन्होंने मॉडल प्रस्तुत किया। उन्होंने क्या बताया स्टूडेंट कि जैसे कि कोई भी परमाणु है, कोई भी परमाणु है वो गोलाकार होता है, उसमें इलेक्ट्रॉन होते हैं और धनावेश भी समान मात्रा में वितरित रहते हैं। बस इतना ही उन्होंने बताया, ठीक है ना। बस इतना यदि आप समझ लेते हैं तो और कुछ भी याद नहीं करना, छोटा सा टॉपिक है प्यारे भाई। तो सन उन्नीस सौ अंठानवे में जे जे टॉमसन ने परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉनों और धनावेशों की व्यवस्था की व्याख्या करने का प्रयास किया और उन्होंने एक मॉडल प्रस्तुत की जिसे टॉमसन का प्लम पुडिंग मॉडल या परमाणु मॉडल कहते हैं। तो पहला जो चार लाइन है वो तो व्याख्या है कि एक जे जे टॉमसन नामक या जे जे, देखिए कभी-कभी जे जे थॉमसन लिखा रहता है तो कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो जे जे थॉमसन ने सन उन्नीस सौ अंठानवे में क्या किया, एक प्रयास किया। उन्होंने क्या बताया कि परमाणु में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, इलेक्ट्रॉन निगेटिव होता है, तो जितना इलेक्ट्रॉन होगा उतना कहीं ना कहीं तो धनावेश होगा। तो क्योंकि इलेक्ट्रॉन निगेटिव है यानी ऋणात्मक है, तो उतना ही धनात्मक कहीं ना कहीं होना चाहिए। तो इसलिए उन्होंने एक व्याख्या कर दी कि वास्तव में परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन होता है और इलेक्ट्रॉन के साथ साथ धनावेश भाग भी होता है, जो कि बराबर मात्रा में एक दूसरे से क्या होते हैं, गुथे हुए होते हैं, ठीक है, जिसे प्लम पुडिंग मॉडल कहते हैं। जैसा कि ये डायग्राम है, थोड़ा सा समझने की कोशिश करें। यहाँ पे ये आपका डायग्राम है, ठीक, ये आपका गोलाकार एक परमाणु है, समझ रहे हैं। इसमें जो आप देख रहे हैं इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन, ठीक, और इसमें स्टूडेंट धनावेश समान रूप से वितरित रहता है, ठीक है। उनके बीच इलेक्ट्रॉन उस प्रकार जैसे आप लोगों ने देखा होगा तरबूज, तरबूज में आप गूदा भाग देखे होंगे, मतलब जहां, अ, जिसको अपन खाते हैं, अ, लाल भाग जिसको बोलते हैं, गूदा जिसको बोलते हैं पूरे तरबूज का, ठीक है। और उसमें देखते होंगे दाने, तो दाने जिस प्रकार से तरबूज में दाने रहते हैं उसी प्रकार से परमाणु में इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, इसलिए इसे तरबूज मॉडल भी कहा गया। जैसे यहाँ पर आप देखें कि परमाणु ये गोलाकार आकृति है, इसमें इलेक्ट्रॉन समान रूप इलेक्ट्रॉन है, इसके चारों ओर समान रूप से क्या होते हैं, धनावेश होता है, वितरित रहता है, और बीच-बीच में इलेक्ट्रॉन होता है। इलेक्ट्रॉन ठीक उसी प्रकार से होता है जिस प्रकार से तरबूज में उसके अंदर गूदे में बीज धसे होते हैं। ये आपका मान लीजिए तरबूज है और पूरे तरबूज भाग में आपका ये गूदा भाग है और बीच-बीच में दाने दिख रहे हैं, तो ये मान लीजिए दाने हैं। तो जिस प्रकार से स्टूडेंट तरबूज के गूदे में दाने धसे रहते हैं, उसी प्रकार से ये जो आपका परमाणु है इसके, अ, संपूर्ण भाग पर धनावेश वितरित रहता है समान रूप से और बीच में इलेक्ट्रॉन धसे हुए रहते हैं, ठीक है। इस प्रकार से उन्होंने अपना व्याख्या दिया। तो देखिए ये डायग्राम बना लेना है आपको, और बाकी यहाँ पर वर्णन है ही है कि क्या बताया कि परमाणु एक ठोस गोला होता है जिसके समस्त, जिसमें समस्त द्रव्यमान एवं धनावेश समान रूप से वितरित होते हैं। यहां पर लिख लेना, समान रूप से वितरित होते हैं, ठीक है ना, समान रूप से वितरित होते हैं तथा उनके बीच बीच में इलेक्ट्रॉन उसी तरह अंतःस्थापित होते हैं जिस तरह से तरबूज के अंदर उसके गुदे के बीच में बीज धसे होते हैं। क्या धसे होते हैं? बीज धसे होते हैं। इस कारण से इसे तरबूज मॉडल भी कहते हैं। क्लियर है ना? इतना समझ गए कि टॉमसन ने क्या बताया। आप इतना भी लिख देते हैं कि टॉमसन ने बताया कि परमाणु एक गोला होता है, उसके समस्त द्रव्यमान भाग में समान रूप से धनावेश वितरित होता है और उसके बीच बीच में इलेक्ट्रॉन उसी प्रकार से अंतःस्थापित होते हैं जिस प्रकार से तरबूज के गूदे में क्या होता है स्टूडेंट, बीज धसा होता है। इतना यदि आप लिख देते हैं बराबर नंबर मिलेगा। ठीक, डायग्राम बना लेना इसके बाद, डायग्राम इसके बाद सफलता। सफलता क्या है? तो इस प्रकार परमाणु द्वारा तापा-, तापायनिक उत्सर्जन, प्रकाश विद्युत प्रभाव तथा आयनीकरण की क्रिया की सफलतापूर्वक व्याख्या की जा सकती है। अर्थात इनके मॉडल के आधार पर तापायनिक उत्सर्जन, प्रकाश विद्युत प्रभाव, आयनीकरण की क्रिया, इनको हम सफलतापूर्वक व्याख्या कर सकते हैं। अच्छा, ये जो तापायनिक उत्सर्जन क्या, प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या, आयनीकरण की क्रिया क्या है, ये सारी पिछले चैप्टर में अपन ने डिस्कस कर चुका है। ठीक है, इनमें कुछ ना कुछ दोष रहा होगा। तो दोष क्या है, कभी-कभी पूछ देता है, टॉमसन का परमाणु मॉडल क्या है समझाइए तथा इसके दोष लिखिए। तो इस मॉडल द्वारा हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम की स्पेक्ट्रमी रेखाओं के श्रेणी की उत्पत्ति की व्याख्या नहीं की जा सकती। अब आप लोगों को पता होगा हाइड्रोजन के परमाणु स्पेक्ट्रम में Larmor series, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund, ये पांच सीरीज प्राप्त होते हैं जिन्होंने अलग-अलग वैज्ञानिकों ने इनके बारे में खोज की। तो इसकी जो व्याख्या है इस परमाणु मॉडल के आधार पर नहीं की जा सकती। दूसरा है, रदरफोर्ड ने अल्फा कणों के प्रकीर्णन प्रयोग में अल्फा कणों के अधिक कोणों से प्रकीर्णन की व्याख्या इस परमाणु मॉडल द्वारा नहीं की जा सकती। मतलब अधिक कोण के सहायता से यदि हम अल्फा कणों का प्रकीर्णन करें तब इसकी गणितीय मतलब व्याख्या इस मॉडल के आधार पर नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। ये तो अभी पहला वीडियो है स्टूडेंट, इसके बाद क्रम से वीडियो आएगा। ऑलरेडी आप लोग अच्छे से पढ़ते चलना, आपको सारे वीडियो प्रोवाइड कराए जाएंगे। ठीक है, तो छोटा सा टॉपिक है, जल्दबाजी में वीडियो बना रहा हूं ताकि आप लोग जल्दी समझें। अगले दिन इसका अगले टॉपिक पर चर्चा करेंगे, जैसा अल्फा कणों का प्रकीर्णन का प्रयोग रदरफोर्ड ने किस प्रकार से प्रयोग किया, उसका प्रेक्षण क्या प्राप्त हुआ, इसका निष्कर्ष क्या हुआ। ठीक है, तो चलिए स्टूडेंट चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। अच्छा लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि इसी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।